Dear students, good morning. As you know, we have done some part of the chapter 1 of Kanthapura in the previous video, but today we will do the next part of chapter 1 of the Kanthapura. जैसे कि आपने बिगनिंग में देखा कि सारी लोकेशन बताई गई है गांव की, तो नेक्स्ट पार्ट में अब जो आगे हम पढ़ेंगे उसमें डिफरेंट टाइप्स की जो कैटेगरीज हैं गांव में, कि डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में गांव बटा हुआ था। जैसे there our village had four and twenty houses, not all were big like post master Surya Narayan. अब कुछ ऐसे लोग थे जिनके पास बड़े घर थे, कम्युनिटी डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटी में बटा हुआ था। जैसे कुछ ब्राह्मण थे, पोटर्स थे, वीवर्स थे, ओके, एंड शूद्रास थे। तो डिफरेंट डिफरेंट ये शॉर्ट क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट बनता है कि कैसे गांव कैटेगरीज में डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में बटा हुआ था। तो our village had four and twenty houses, not all were big like post master Surya Narayan double storied house. जैसे पोस्ट मास्टर जो सूर्य नारायण जी थे उनके पास भी एक बिग हाउस था। देन सेकंड करेक्टर जो पटवारी नंजुंडिया था उनके उनके पास भी एक बड़ा वरांडा और बड़ा हाउस था। Okay, and then Kanya house people there were which which even post master Surya Narayan could not boast of, मतलब सूर्य नारायण से भी ज़्यादा बड़ा घर पटवारी नंजुंडिया का था। Then there were the Kanya house people who had a high veranda. कन्या के पास एक अच्छा घर था बड़ा। और दो जो करेक्टर विमेन करेक्टर हैं, एक है वेनकम्मा और दूसरी है रंगम्मा। तो वेन वाटरफॉल वेनकम्मा, वेनकम्मा बड़ी ज़्यादा बोलने वाली है और गलत बोलने वाली लेडी है, और रंगम्मा एक जेंटल लेडी है और एक फ्रीडम फाइटर है जो कि मूर्ति के साथ फुल सपोर्ट करती है लेडी। और रंगम्मा के पास कोई बेबी नहीं है, कोई बच्चा नहीं है, बट वेनकम्मा के पास हैं। And they were both, sorry, Rangamma is a widow and she has no child. तो वाटरफॉल वेनकम्मा जो है उसी की फैमिली मेम्बर, उसकी सिस्टर इन लॉ है, तो वो बड़ी ही रूड तरीके से बोलती है और जो भी कोई मिलता है उन्हें रास्ते में कोई लेडी मिलती है तो उसके बारे में बहुत सारी बातें कहती है। तो नेक्स्ट पैरा जो वेनकम्मा का करेक्टर बड़ा शो करता है और मैं थोड़ा सा इसे पढ़ूंगी। वाई शुड ए, अब ये वेनकम्मा कह रही है, वाटरफॉल वेनकम्मा मीन्स जो ज़्यादा बोलती है, गलत बोलती है, वाटरफॉल इसे एक वर्ड यूज़ किया गया उसके लिए। Why should a widow and a childless widow too have a big house like that and it is not her father that built it. जैसे नॉर्मली लेडीज़ आपस में कहती हैं कि जिसके पास कोई बच्चा नहीं है और वो लेडी विडो है कि क्यों ये ये क्या करेगी इतने बड़े घर का।
Okay okay, क्या इसके फादर ने बनाया है? Said she. It's my husband ancestor that built it कि मेरे जो हस्बैंड के एंसेस्टर है मीन्स मेरे फादर इन लॉ हैं, जो मेरे ससुर हैं, जो उनके पिताजी हैं, उन्होंने बनाया था। I have two sons and five daughters. Venkamma के पास दो बेटे हैं और पांच लड़कियां हैं। And that shaven widow hadn't even the luck of having a bandicoot to call her own own. और इसके पास कुछ भी नहीं है, ए कोई बच्चा नहीं है जो इसे जिसे अपना कहें। And you have only to look at her gold belt and her Dharmavari sari. और देखो कैसे पहनती है कितनी उसकी गोल्ड बेल्ट वाली और वो धर्मावरी साड़ी देखो, वो मीन्स वैश्य को वो वर्ड कहा जाता है, वैश्य कहीं की। And so night and day did she howl whenever she met temple Lakshmamma और Bhatta's wife Chinnamma coming back from the river. To tell you the truth, Venkamma's own house was a big and we built and well built as her sister-in-law's. But she said it was not large enough for her family. तो लक्ष्मम्मा मिलती है, भट्ट वाइफ चिन्नम्मा मिलती है, तो ऐसे ही वो वह रंगम्मा के बारे में बोलती हैं। हालांकि वेनकम्मा के पास अपना एक बड़ा घर है, इतना ही बड़ा जितना कि रंगम्मा के पास है, परंतु वो सेटिस्फाइड नहीं, वो कहती है कि मेरी फैमिली के लिए छोटा है। और इवन कि she couldn't bear the idea that it was occupied by Rangamma's father. अब रंगम्मा अपने जो फैमिली है उसको बुला लेती हैं। अब देखिए नेक्स्ट, जो रंगम्मा है वो अपने मदर और फादर को बुला लेती हैं, जैसे father and mother. When the vacations came, Rangamma had all her younger brothers and children of the elder one from the Bombay, all those city bred fashionable idiots to spend the summer. कहते थे जब भी कोई छुट्टियां होती हैं, ये वेनकम्मा बोल रही है कि जब भी कोई छुट्टी होती है तो अपने फादर और मदर को बुला लेती हैं, अपने ब्रदर के बच्चों को बुला लेती हैं, कहीं फैशनेबल इडियट्स बोलती है उन्हें। Tell me said Venkamma one day to Akkamma, एक दिन अक्कम्मा को कहती है वो, bringing forward her falling sari over her shaven head, why should our family feed there, कि हमारा जो परिवार है उनका पेट क्यों पाले, क्यों उनको खिलाए, क्योंकि वह रंगम्मा जो अपने पेरेंट्स को बुला लेती है, अपने कजन्स सॉरी अपने ब्रदर को बुला लेती है, ब्रदर के बच्चों को बुला लेती है छुट्टियों में, तो वो इसलिए बोलती है कि why should our family feed theirs, if her parents are poor let them set fire to their dhoti and sari and die. अगर उसके पेरेंट्स गरीब हैं तो उन्हें जीने दो अपने उस तौर तरीके से और मरे वो अपने आप। Oh, if only I could have had the courage to put lizard pre poison into their food. कहते यदि मेरे इतना साहस होता है, यदि मैं कर सकती तो मैं उनके खाने में छिपकली का जहर डाल देती। Well that will come to कब आएगा वो दिन अच्छा ऐसा करने का। She would clap her hands and go into her house leaving front house Akkamma to hurry up her steps. अब ऐसे ही ताली बजा के और वो अपने घर में चली जाती है, अकम्मा के घर के सामने है। It means ये जो पैरा मैंने आपके सामने पढ़ा, इसमें वेनकम्मा का करेक्टर जो है वो उभर कर आता है बिगनिंग में कि वेनकम्मा कैसी लेडी है। Then Akkamma had people on come to visit them. अब अकम्मा जो सामने घर है उसके पास बहुत सारे लोग मिलने आते हैं, जैसे कि coffee planter Ramaiah is a cousin of her sister in law and when he is on the, अब रमैया जो है वो रा-, कारवार जाता है और कारवार से कई बार his way to Karwar he sometimes drops in in see them, तो कई बार वो अकम्मा के पास रुक जाता है क्योंकि वो काम करता है और वो नाइट में अपनी जो <clears throat> फेरी है वहीं डालकर, क्योंकि रात में, अ, जहाँ वो जाता है, अ, उस रोड के उस पार, तो ड-, वहाँ से वो वापस आता है और वहाँ रास्ते में अकम्मा के पास रुक जाता है। और एक मिड डे मील अरेंज किया गया है वहाँ आज, जो इसमें चैप्टर में बताया गया, today he is there and people are all busy trying to see him. For mid day meal he will have a vermicelli payasam. अब पटवारी नंजुंडिया भी आया है एंड उसके सन इन लो या क्योंकि पटवारी नंजुंडिया के जो दामाद हैं और जो बेटियां हैं शादी के बाद भी उसी के पास रहते हैं। तो और भी लोग हैं जो जैसे कि टेंपल पीपल, मतलब मंदिर के लोग आते हैं, fig tree house people, fig tree के पास जिनका घर है वो लोग भी आते हैं। और एक डोरे करेक्टर आया है यहाँ, डोरे द यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स। अब ये जो डोरे है ये यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट है, हालांकि इसकी इंटर भी कंप्लीट नहीं हुई है। तो डोरे के जो पेरेंट्स हैं वो बचपन में ही, नेक्स्ट जो बताया गया है कि बचपन में ही एक्सपायर हो गए थे, मदर एंड फादर, और सिस्टर्स की शादी हो गई थी, तो ये अपनी एजुकेशन हासिल करने सिटी में चला गया, हाईएस्ट हायर स्टडीज़ करने। ओके, तो हालांकि उसकी इंटर भी कंप्लीट नहीं हुई, बिगनिंग में वो बड़ा सूट बूट और, अ, शहरी आदमी की तरह रहता था और गांव में भी आता था तो सब उसे पसंद नहीं करते थे, क्योंकि कई बार जो गांव के लोग, मान लो गांव का बच्चा है शहर में चला गया तो अपने थोड़ी सी वो टोर फोर में आ जाता है और इसलिए लोग उसे पसंद नहीं करते। तो इसी टाइप का डोरे था। बट लेटर उन्होंने गांधी जी की जो बातें हैं वो फॉलो की और, अ, हैट छोड़कर, सूट छोड़कर उन्होंने खादी पहननी शुरू की। अ, बट फिर भी, अ, हालांकि उन्होंने स्मोकिंग करना भी छोड़ दिया था जो पहले करता था, परंतु फिर भी लोग उन्हें वैसे पसंद नहीं करते थे जैसे कि मूर्ति। अब नेक्स्ट जो करेक्ट, अ, करेक्टर इसमें जिक्र किया गया है, जैस-, जिसको मैंने हाईलाइट किया है कि he was not like corner house Murthy. Dore तो था, मैं गांधी फॉलोअर्स था, हालांकि वो काम भी करता था गांधी की, अ, रूल्स रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग, बट लोग फिर भी उसे इतना पसंद नहीं करते थे क्योंकि वो मूर्ति के जैसा नहीं था। मूर्ति का जो करेक्टर है वो बड़े ही अच्छे तरीके से यहाँ बताया गया है। Murthy who had gone through life like a noble cow, quiet, generous, serene, deferent and Brahmanic, a very prince I tell you. मतलब बहुत ही नोबल था, काऊ जैसा, बड़ा ही शरीफ था, बहुत ही शांत रहने वाला, बहुत ही काइंड हार्टेड, दयालु, शांत और ब्राह्मणिक था। मतलब ब्राह्मण के जो रूल्स रेगुलेशंस वो फॉलो करते थे, पूजा पाठ और ये वो सारे करता था। We loved him of course as you will see, and if only I had not. अब अकम्मा ये सॉरी अचक्का जो बता रही हैं, स्टोरी नरेटर है कि यदि मेरे पास एक, क्योंकि मेरे पास कोई लड़की नहीं थी, अचक्का कह रही है अगर लड़की होती तो मैं उसकी शादी मूर्ति के साथ कर देती। बट नेक्स्ट वो जो एक और बात बता रही हैं कि he is the age my Shinu is. अब शीनो अचक्का का लड़का है और मूर्ति और अचक्का, सॉरी मूर्ति और अचक्का का बेटा जो शीनो है वो एक ही एज के हैं और ऐसे लगता है वो इकट्ठे रहते हैं जैसे राम लक्ष्मण की जोड़ी हो। The only needed is Sita to make it. अब इस जोड़ी को कंप्लीट करने के लिए वो ये कह रहे हैं कि इस एक सीता की ज़रूरत है। और ये जो कॉफ़ी प्लांटर है रमैया, वो अपनी डॉटर का जो हाथ मूर्ति के लिए ऑफर लेने आया था कि मूर्ति के साथ उसकी शादी हो जाए रमैया की बेटी की, बट उनकी कुंडली मैच नहीं। अभी तक जो हमने बात की वो थी ब्राह्मण क्वार्टर की, okay, but next there were also other quarters in the village, जैसे प्रिया क्वार्टर था, ओके, पोर्टर्स क्वार्टर है, वीवर क्वार्टर था, शूद्र क्वार्टर्स था, ओके। ये डिफरेंट डिफरेंट पर है, या पोर्टर्स, पोर्टर मीन्स जो पोर्ट बनाते थे आजकल जैसे हम कुम्हार कहते हैं हिंदी में, वीवर्स जो बुनने वाले थे कपड़ा, शूद्रा, ठीक है। और शूद्र की जो कंडीशन थी वो अच्छी नहीं थी। हालांकि जो प्रहिया है, how many huts, कितनी हट्स थी वहाँ, लगभग हंड्रेड ऐसी झोपड़ियाँ थी जो वहाँ से दिखती थी। हालांकि वहाँ वो जाते नहीं थे ब्राह्मण, परंतु शूद्रों में नहीं जाते थे, ये एक अनटचेबल माने जाते थे और बड़े ही, अगर कोई चला जाता था तो उसको लोग क्रिटिसाइज करते थे कि क्यों गया, बट मूर्ति जाता था। ऑफ कोर्स देखिए कहते of course you wouldn't expect me to go to Pariah quarter, but I have seen from the street corner Beadle Thimayya's. अब प्रैया के क्वार्टर में भी नहीं जाता था कोई, ओके, शूद्रा में भी नहीं जाता था, ये जो क्वार्टर्स हैं इनमें कोई नहीं जाता था, आ, क्योंकि इनको लो लेवल का मानते थे वो ब्राह्मण जो क्वार्टर्स थे। और अगर कोई ब्राह्मण चला जाता था तो उसे एक्सकम्युनिकेट कर दिया जाता था, मीन्स गांव से निकाल दिया जाता था, मीन्स उनका हुक्का पानी बंद कर दिया जाता था। और नेक्स्ट आगे मूर्ति का के साथ भी ऐसे ही गांव वाले करेंगे, क्योंकि उन्हें ये पसंद नहीं कि मूर्ति परिहा क्वार्टर में, शूद्रों के क्वार्टर में, वीवर पॉटर्स के क्वार्टर में जाए और उनसे बात करे।
ओके, वो ये समझते हैं कि ये तो वो हो गया, भ्रष्ट हो गया। ओके, तो इसीलिए अशुद्ध हो गया, भ्रष्ट नहीं अशुद्ध हो गया, क्योंकि ये शूद्रा के प्रहिया इसके के क्वार्टर में जाकर आया है। बट मूर्ति फिर भी जाना बंद नहीं करता। अब इन हट्स में कौन कौन थे? तिमैयाज हट थी, हालाँकि तिमैया के पास भी एक अच्छा घर था, और सिद्धा था, सिद्धा के पोक मार्क्ड सिद्धा जो कि वो भी एक रियल थोती हाउस में रहता था, बिग वरांडा था उसका। और सिद्धा की जो सिद्धा की वाइफ थी वो बीमार हो गई थी, और बीमार क्योंकि सिद्धा अफोर्ड कर सकता था इसलिए वो अपनी वाइफ को दिखाने के लिए पूना लेकर गया। और ये मौका नेक्स्ट जो इसमें बताया गया है कि जैसे सिद्धा की वाइफ थी, सिद्धा के पास भी ज़मीन थी, अभी एक वरांडा था, लार्ज रूफ ऊपर लिखा हुआ जैसे there must have been a big granary somewhere inside, और he owned as much land as Patwari Nanjundiah और शॉपकीपर सुब्बा। उतना ही जैसे पटवारी नंजुंडिया के पास जितनी ज़मीन थी, इसके पास भी इतनी ही ज़मीन थी। ओके, तो सिद्धा की जो कंडीशंस है उसका फ़ायदा भट्ट ने उठाया, क्योंकि भट्ट एक मनी लेंडर था और अगर किसी को पैसे की ज़रूरत पड़ जाती तो वो ज़्यादा ब्याज लगाकर पैसे देता था, तो उसे मौका मिल गया था। वो गिरवी रख लेते थे, जैसे ज़मीन सिद्धा के पास ज़मीन थी तो वो ज़मीन गिरवी रख लेता था और उसे फिर देता ही नहीं था। Bhatt of course profited by the occasion. अब इस ओकेजन का जो सिद्धा की वाइफ बीमार हुई और उसे पैसों की जरूरत पड़ी तो इसका फ़ायदा भट्ट ने उठाया। And added a few acres more to his own domain, और अपनी ज़मीन जायदाद में कुछ एकड़ और शामिल कर लिए। मीन्स उसने सिद्धा की जो ज़मीन है वो ले ली, क्योंकि सिद्धा को पैसे दिए और वो उसने गिरवी रखे होंगे। क्लेवर फेलो दिस भट्ट, अब इतना चालाक है भट्ट। अब यहाँ भट्ट के करेक्टर के बारे में बताया गया है कि भट्ट कितना चालाक करेक्टर था। One day he was sure to become the zamindar of the whole village. Sure है कि एक दिन उसने जमींदार बनना था, हालाँकि बाहर से वो शो नहीं करता था। Then पोटर स्ट्रीट थी, वो सबसे छोटी गली थी पोटर्स की, और इसमें लगभग पांच घर थे। पांच घर में लिंग्या, रमैया, सुब्बिया और चंद्राया का था। Owned by the four big houses and old Kamalamma had a little broken house. अब इनके पास तो लिंग्या, रमैया, सुब्बिया, चंद्राया के पास तो फिर भी बड़ा घर था, परंतु बुढ़ा कमलम्मा था, उसका घर टूटा हुआ था, छोटा घर था। At the end of the street where she spent her, Kamalamma है जो लेडी है, spent her last days with her only son. उसका एक ही बेटा था और उसके साथ वो अपना जीवन बिता रही थी। Formerly they say the Potter Street was very flourishing, but now with all these modern, अब क्या था, जो पोटर है, जो कुम्हार है, पहले तो आ, मिट्टी का काम करते थे, घड़े बनाते थे, ईंटें बनाते थे। परंतु जैसे ही ये टाइल का काम शुरू हुआ, मॉडर्न टाइल लगनी शुरू हुई रोड पर, गलियों में, तो उनका काम बंद हो गया और बहुत सारे लोगों ने पोट बनाने का काम छोड़ दिया। But Chandraiah still made festival pots and for Gauri's festival. परंतु जब त्यौहार आते थे तो उन त्योहारों के लिए चंद्रया पोट बनाता था। ठीक है, he makes our images too वो and even sold at the Manjalpur fair, और मेलों में उनको बेचता था। वो छोटी छोटी जो मूर्तियाँ वो भी बनाता था और मेले में उनको बेच के आता था। परंतु जो सारे और थे वो भोले थे बेचारे, और वो या तो अपना खेत जोतते थे, खेती करते थे, या फिर वो नेबरिंग विलेज में जाकर लोगों की ईंटें बनाने में हेल्प करते थे। Now when you turned round the Potter Street and walked across the Temple Square, the first house you saw was the nine-beamed house of Patel Rangegoda. अब पटेल रंगेगौड़ा का जो कैरेक्टर बताया गया यहाँ, एक बहुत अच्छा आदमी बताया गया उसे। He was a fat sturdy fellow, veritable tiger amongst us, and what with his tongue and his hands and his brain, he had amassed solid gold in his coffers and solid bangles on his arms. अब एक मोटा, एक मजबूत आदमी था, और वो कहते हैं कि हम कहते हैं ना जैसे गिदड़ों के बीच में शेर था, वो एक शेर था, एक टाइगर था, चीता था, मतलब उसकी पर्सन, वो किसी से डरता नहीं था। इवन की जो अंग्रेजी अथॉरिटी है वो भी उससे डरती थी। अब जो वो कहता था, जो वो सोचता था, अपने हाथों से, अपने दिमाग से उसने बहुत कुछ कमाई की, मतलब अपनी मेहनत से कमाई की, उसने गोल्ड इकट्ठा किया और अपने बैंगल हाथ में भी वो बैंगल्स पहन के रखता था सॉलिड। और his daughters all three of them lived with him and son in law, दामाद भी उसके साथ रहते थे और बेटियां भी शादी के बाद उसके साथ रहती थी, परंतु दामाद जो वो स्लेव की तरह रहते थे, दासों की तरह उसके साथ रहते थे। हालांकि उनके पास अपनी प्रॉपर्टी थी, परंतु उसके पास रहते थे तो ऐसा लगता था जैसे वो स्लेव्स हों वहाँ। अब पटेल को यहाँ टाइगर कहा गया कि वो एक टाइगर था, और अगर वो ये कह देना even a coconut leaf roof will become a gold roof, अगर कोकोनट रूफ बनी है, छत बनी हुई है कोई कोकोनट की, घास की, और वो ये कहे कि नहीं गोल्ड की बनी है, तो लोग ये कहेंगे हाँ जी सच है, मतलब he is an honest man and he has helped many a poor peasants and heavens what a terror he was to the authorities. तो पटेल रंगे गौड़ा थे जो, अब वो इतने ईमानदार थे कि लोग उनकी बातों को आंखें बंद करके मानते थे। जैसा मैंने अभी बताया कि कोकोनट रूफ को अगर वो ये कहें कि गोल्ड रूफ है तो लोग वो भी मान लेते थे, मीन्स लोगों का उन पर इतना विश्वास था। दूसरी तरफ शूद्रास थी, शूद्रास की और शूद्र जो हैं बेचारे वो टैटर्ड क्लोथ्स में रहते थे, घर भी उनके अच्छे नहीं थे, हालांकि उनके पास बेटे और बेटियां होती।
अब शूद्रा के पास जो है नेक्स्ट शूद्र के बारे में बताया गया है कि शूद्र के पास भी हालाँकि घर तो थे, परंतु वो बहुत गरीब थे बेचारे। They were always badly dressed and always paid taxes and debts after several notice. और रेवेन्यू की कर लगता था, टैक्स लगता था, ठीक है, जैसे आपने पिक्चर्स में भी देखा होगा, बड़े बेचारे टैक्सेस भी बार बार उनके पास नोटिस आते थे या फिर उनको पीटते थे, तब वो टैक्स पे करते थे और वो भी क्या पता उधार लेके। But as long as Range Gowda was there there was no fear. परंतु क्योंकि रंगेगौड़ा गाँव में था तो वो हमेशा लोगों की हेल्प करता था, तो कोई भी प्रॉब्लम इतनी फेस करनी नहीं पड़ती थी। He would see them through the difficulties and they were of his community. He would see them through the difficulties, वो उनकी मुश्किलों में हेल्प करता था, उनको बाहर निकालता था। ओके, और the then the Brahmin street started just on the opposite side and my own house was first on the right. और तो क्या है कि पहला घर अब ब्राह्मण स्ट्रीट के सामने, चक्का कह रही है कि मेरा घर पहला था। तो बेटा ये था कम्युनिटी के बारे में कि समाज कैसे वर्ग में बटा हुआ था, और आपने शॉर्ट क्वेश्चंस लर्न करना है। आ, और अब डिटेल में आपको कई करैक्टर के बारे में पता चल गया होगा। तो learn it. Thank you, have a nice day.